हरी हरी वोल फ्रेंड्स मेरा नाम रिजिंदर है और मैं पठानकुर्ट जुग्याल का रहने वाला हूँ पेशे से मैं एक किसान हूँ और आज मैं आपके साथ अपनी स्पिर्चल जर्नी शेर करने जा रहा हूँ सप्तंबर 2018 को मैं अपने मैंटर शीर रोशन ठाकुर्जी के माध्यम से गोलोक एक्सप्रस के साथ जुड़ा गोलोक एक एक्सप्रस एक अध्यात्मिक संगठन है जो ओनलाइन शिर्मत भगवत गीता जी का अध्यान करवाता है तो अध्यात्म की बात करूं तो बच्पन से लेके जवानी तक तो मुझे सिर्फ इतना ही ग्यान था कि भगवान के घर मंदिर जब भी जाओ भगवान से कुछ मांग लो और बस इतना ही इससे ज़्यादा मुझे कुछ पता नहीं था तो जैसे जैसे जीवन में आगे बढ़ रहे थे लाइफ के चैलिजिज बढ़ रहे थे तो उन चैलिजिज से के काफी ज़्यादा स्ट्रेस और रात को नीद का माना ओवर थिंकिंग की वो स्ट्रेंथ मुझे कहां से मिले वो मुझे कोई पता नहीं था और वो मुझे ये चीजें फिर मेरे प्रवारिक लाइफ में भी असर्ड आ रही थी प्रवार का मोहल भी काफी स्ट्रेस में रहना शुरू हो गया तो फिर अचानक प्रभू की कृपा होई रोशन ठाकुर या जी जो मेरे मेंटर है मेरे जीजा जी भी है वो इस डिवोशन के साथ जुड़े हुए थे उन्होंने मुझे गैड कि क्यों नहीं आप इसको ट्राइब करते तो मैं और मेरी पतनी दोनों मान गए तो गोलो के साथ जूड़के जैसे ही मेरी दोतिन रीडिंग शिर्मत ब आगे बड़े तो उन्होंने मुझे बोला कि AAP सथसंग के साथ साथ 0540 का जब करिए अरे क्रिश्न और अरे कृष्ण ब्रत करने को बुला हमने वह करने श्रू किए फिर भगवान को भोग लगाने के बारे मी बोला कि आप घर में जो भोजन पका रहे हैं ना पहले भगवान को ओफर करिए और उस खाने को फिर अपने प्रवार के खाने के साथ मिक्स करिए उससे जो भी खाएगा उसमें पोजिटिविटी आएगी तो अध्यात्म के साथ जुणने से मुझे जे सारी मतलब जो है कलेर्टी हुई कि वाके में जे चीजें वर्क्स करती हैं इसको फिल किया एक मेरी आरती के बारे में उन्हों बोला कि आप अगर प्रवार का महोल और अच्छा चाहते हैं कि हो तो आप शाम के समय कठे बच्चो और इससे काफी अच्छा मुझे बच्चों से सभी का जो मेंटली लेबल है वो काफी पीसफुल लगता है और वो खुशी-खुशी अब जे करते हैं और मेरे अंदर और नेक्टिव चीजें थी एक तो ओबर थिंकी की बहुत प्राबलम थी मैं बहुत ज्यादा सब कुछ था यह नहीं थी बात की पैसे गोलोकक्सर के साथ जूडने से पहले भी आ रहे थे आप भी आ रहे हैं तो पर खुशी नहीं आ रही थी पहले अब जब से महान गरंत के साथ मादम से जूड़े हैं तो क्लेरिटी हुई है लाफ की कि हमें ज्यादा ग्रिजिस नही आती है जब भगवान के साथ जुड़ते हैं जब हमारी आत्मा कमजोर होती है जैसे श्रीर को तो हम भोजन दे देते हैं श्रीर की खुराग तो भोजन है लेकिन आत्मा की खुराग भगवान का नाम है वो हम नहीं लेते हैं ना ही हमें वो कहीं सखाया जाता है ना ही हमारे व बहुत बहुत थैंक्स करना चाहता हूं जहां से और कॉणफिडेंस लेवल भी मेरा काफी गोलो का जोड़ने से हाई हुआ है नहीं तो मैं काफी बैक बेंचर था और मैं कुछ भी किसी को फेस करने में बहुत डरता था और बहुत सारे मित थे जैसे मेरे अंदर जैसे स्मोकि कान के नाम के साथ नहीं जुडने के साथ बहाने हैं दोस्तों अगर आपको अंदर गंदी हैबिट्स हैं तो डिवोशन जाडू रूपी काम करता है आप चाहते हैं अगर कि आप इस दलदल भरी नरक पूर्ण इन आदित्सों से बाहर आएं तो एक बार डिवोशन को ट्रा अगर्टिव था वो चला गया और गोलोक एक्सरस में एक मॉडल प्रियर्स का भी बड़ा अच्छा है कि सत्संग में हमें जिस भी किसी हमारा जो डिवोटी है उसको जुरूरत है जा उसके प्रिवार में को प्रावलम्स चल रही है हम सब इकठे होगे उसलिए माला करते है और वो वाइत वर्क्स मैंने फील किया है वो काम करती है शाक्षात मैं उसका उधारन हूं कि मैंने देखा है कि डिवोशन करने से उसको फर्क पढ़ता है उसको सुनते है और दो रथों की तुलना और एवी सीडी मॉडल यह सब जब मैंने अपनी लाइफ में इंप्लिमें इसको फेस करने में दोस्तों तो एक complete health और complete happiness model है गोलोक एक्सप्रस का वो भी जब आप इसको implement करेंगे तो आपकी life transfer होए बिना transform होए बिना रह नहीं सकती दोस्तों तो मैं जहां इतना ही कहना चाहूंगा आप गोलोक एक्सप्रस में आईए दुख दर्द भूल जाईए एवी सीडी की भक्ती में लीन होकर नित्ते अडंद पाईए हरी हरी बोल हरी हरी बोल जैशी किश्ना